नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं janta ki aawaz और वक्त हो चुका है आज दिन भर की बड़ी खबरों का। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आज की मुख्य और बड़ी खबरें जो आपको जानना बेहद आवश्यक है। साथ ही दोस्तों, हम आपको बताएंगे कि राजस्थान की राजनीति को लेकर क्या नया अपडेट है और इस वीडियो में हम जानेंगे बीकानेर जिले से जुड़ी सभी खबरें। कोरोना महामारी के चलते नोखा में हरिराम बाबा का मेला नहीं भरा जाएगा। कोरोना महामारी को ध्यान में रखते हुए सरकार द्वारा जारी की गई गाइडलाइन की पालना में नोखा में आयोजित होने वाला हरिराम बाबा का मेला स्थगित कर दिया गया है। पुजारी राजगिरी ने बताया कि वार्ड नंबर चौंतीस में स्थित हरिराम बाबा मंदिर में तेईस और चौबीस अगस्त को हरिराम बाबा का वार्षिक मेला लगने वाला था, उसे कोरोना महामारी के कारण स्थगित कर दिया गया। नोखा में प्रतिवर्ष भरने वाला हरिराम बाबा का मेला सरकार की गाइडलाइन के चलते नहीं भरेगा। केवल पुजारी और सेवक द्वारा मंदिर में आरती और पूजन किया जाएगा। राजगिरी ने अपील की है कि सभी भक्त घर पर रहकर ही हरिराम बाबा का पूजन अर्चन करें। नोखा में अनूठे ढंग से व्हाट्सएप की थीम पर गणेश प्रतिमा सजाई और पूजा अर्चना की। कोरोना की वजह से देश भर में दहशत फैली हुई है। नोखा सहित देश भर में रोज इस वायरस की चपेट में कई लोग आ रहे हैं। नोखा में इस वायरस के डर से आमजन अपने हिसाब से ही घरों में तीज त्यौहार मना रहे हैं। शनिवार को नोखा में गणेश चतुर्थी धूमधाम से मनाई जा रही है। तहसील रोड निवासी शिव भगवान राठी और उनकी पत्नी सुषमा राठी ने अपने आवास पर अनूठे ढंग से व्हाट्सएप की थीम पर गणेश प्रतिमा सजाई और पूजा अर्चना की। सरकारी भूमि पर हुए अतिक्रमण चिन्हित कर कार्रवाई करें कलेक्टर। जिला कलेक्टर नमित मेहता ने कहा कि राजस्व अधिकारी मूल दायित्व को समय पर निर्वहन करते हुए जन कल्याणकारी योजनाओं में पात्रजनों को स्वप्रेरित होकर लाभान्वित कराएं। उन्होंने उपखंड अधिकारियों को सभी विभागों के साथ समन्वयक की भूमिका निभाते हुए जन समस्याओं का त्वरित निराकरण करने के निर्देश दिए। नोखा गांव के पास सड़क हादसा, बीकानेर निवासी अड़तीस वर्षीय महिला की मौत। बीकानेर नोखा गांव के पास हुए सड़क हादसे में बीकानेर निवासी अड़तीस वर्षीय महिला की मौत हो गई। हादसे की सूचना मिलते ही नोखा पुलिस मौके पर पहुंची और शव को कब्जे में लेते हुए नोखा मर्चुरी में रखवाया। एएसआई हनुमाना राम से मिली जानकारी के अनुसार यह हादसा नोखा गांव स्थित फौजी होटल के पास हुआ है। खेत में बनी डिग्गी में गिरने से पंद्रह वर्षीय बालक की मौत। खाजवाला पुलिस थाना क्षेत्र में खेते में बनी पानी की डिग्गी में गिरने से पंद्रह वर्षीय बालक की मौत हो गई। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार उन्नीस केजेडी में जसवीर जाट के खेत में हिस्से पर जमीन लेकर कृषि कार्य कर रहे थे। इसी दरमियान पंद्रह वर्षीय मंजूर खान पुत्र कालू खान, जो कि फव्वारे लगाते समय डिग्गी में गिरने से मौत हो गई। पुलिस ने शव को कब्जे में सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र की मर्चुरी में रखवाया।
एबीवीपी के छात्रों ने टायर जलाकर विरोध प्रदर्शन किया, देखें ये वीडियो। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के पूर्व जिला संयोजक महेंद्र ढाका के नेतृत्व में शनिवार को कार्यकर्ताओं ने बीकानेर जिला मुख्यालय पर टायर जलाकर विरोध प्रदर्शन किया। महानगर महामंत्री रामनिवास बिश्नोई ने बताया कि आरपीएमसी आयोजित लैब टेक्नीशियन डिप्लोमा की परीक्षा समय पर करवाने हेतु बार बार प्रशासन को अवगत कराया गया है, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। पैरामेडिकल छात्र विकास मोदी ने बताया कि छात्रों के सामने से असमंजस की स्थिति को दूर करने के लिए प्रशासन को छात्रों को प्रमोट करने और एग्जाम तिथि की घोषणा करने के संबंध में ज्ञापन दिया गया है। हाउसिंग बोर्ड के लिए आज का दिन बहुत अहम, सीएम गहलोत ने किया 25 परियोजनाओं का शुभारंभ और शिलान्यास। हाउसिंग बोर्ड के लिए आज का दिन बहुत अहम है। आज मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने आवासन मंडल की 25 परियोजनाओं का शुभारंभ और शिलान्यास किया। उन्होंने शनिवार को मुख्यमंत्री निवास पर वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए राजस्थान आवासन मंडल की इन परियोजनाओं का शिलान्यास और शुभारंभ किया। सीएम गहलोत ने चौदह आवासीय योजनाओं और चार मुख्यमंत्री जन आवास योजनाओं का शुभारंभ और सात परियोजनाओं का शिलान्यास करने के साथ ही उनकी पुस्तिकाओं का विमोचन किया। साथ ही उन्होंने राणा सांगा मार्केट प्रतापनगर जयपुर का भी शुभारंभ किया। मुख्यमंत्री ने इस मौके पर गुणवत्ता नियंत्रण के लिए बनाए गए मोबाइल ऐप आरएचबी सजग को लॉन्च किया और पुस्तिका का विमोचन किया। इस मौके पर सीएम गहलोत ने कहा कि हर व्यक्ति का सपना होता है कि उसका अपना मकान हो। राज्य सरकार लोगों का ये सपना साकार करने के लिए प्रतिबद्ध है। देश और प्रदेश की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलिए।